हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं आपका दोस्त अकरम और मैं आपका स्वागत करता हूं हमारे YouTube channel Akram fashion designer में। फ्रेंड्स, आज की video में हम आपको बताएंगे सिंपल सूट के गले को आप किस तरह से जमा सकते हैं और बना सकते हैं। और दोस्तों, आप गला बनाते वक्त आपसे क्या क्या गलती हो जाती है आप इस video में समझ जाएंगे, जिनकी वजह से हमारे गले में सफाई नहीं आ पाती, सलवटें भी आ जाती हैं और गला एक तरफ भागता है। और दोस्तों, इस video में हम आपको दो टिप्स ऐसे बताएंगे जिनको अगर आपने फॉलो कर लिया तो आपके गले में कोई खराबी नहीं आएगी, गला एकदम से फिनिशिंग से बन जाएगा। तो दोस्तों, टाइम को ज़्यादा वेस्ट ना करते हुए आज की video शुरू करते हैं और सीख लेते हैं कुछ अलग और नया। तो दोस्तों, हम सब ये जानते हैं जो भी सूट में गला बनाया जाता है वो अगले हिस्से में बनाया जाता है और ये हमारे पास है अगला हिस्सा। दोस्तों, गला जमाने के लिए सबसे पहले हमें क्या करना है, इस कपड़े को यहाँ से इस तरह से एक बार इस सीधे की तरफ और यहाँ से इसको बराबर कर लेंगे। तो देखिए दोस्तों, आप देख सकते हैं यहाँ पर यहाँ के जो कटिंग है मैंने दोनों हिस्सों को बराबर कर लिया है और यहाँ से भी बराबर कर लिया है। कहने का मतलब ये है ये सारे जगह से बराबर हो चुका है। अब हमें यहाँ पर नाखून से प्रेस जैसा कर लेना इस तरह से, और इस तरह से प्रेस जैसा करने के बाद इसको दोबारा से इस तरह से फैला लें। ये देखिए दोस्तों, हमने इसको फैला लिया है और यहाँ पर ये हमने नाखून से जो प्रेस की थी ये बिल्कुल साफ नज़र आ रही है। उसके बाद दोस्तों हमें एक चौक को लेना है और यहाँ पर जो हमने प्रेस से जैसे निशान लगाया है इसके ऊपर यहाँ से हल्का हल्का सा चौक से आप 2-3 जगह निशान लगा लें। और ये निशान लगाने का मतलब ये है कि ये जो हम जहाँ पर हमने निशान लगाए हैं ये हमारे कुर्ते का सेंटर है। और उसके बाद दोस्तों इसी सेंटर पर जो हमारा लास्ट का सेंटर है इसमें यहाँ पर एक कट लगा लेंगे। दोस्तों ये निशान लगाने के बाद इसको रख देंगे हम साइड में। दोस्तों इस कपड़े में हम जमाएंगे इस गले को। दोस्तों जो इसकी लंबाई रखने वाले हैं वो रखेंगे 6.5 इंच की और इसकी चौड़ाई रखेंगे 5 इंच की। तो दोस्तों इसी नाप के अकॉर्डिंग हम इस गले को तैयार करेंगे और अब हम इसमें लगाएंगे सिलाई मशीन पर। दोस्तों सिलाई लगाएंगे हम यहाँ से शुरू करेंगे एक तरफ से और यहाँ पर किनार किनार की सिलाई लगाएंगे। बुकरम पे जो हमारी बुकरम है इस पर लगाएंगे, कपड़े पर सिलाई हमें नहीं लगानी है। हम सिलाई का मकसद ये है दोस्तों, हमें इस कपड़े को और इस बुकरम को एक जगह रोकना होता है। तो दोस्तों सबसे पहले हम लगाएंगे यहाँ पर एक सिलाई। दोस्तों ये सिलाई हमने लगा दी है और इस सिलाई लगाने का मकसद ये है दोस्तों, अब यहाँ पर जो ये कपड़ा है फिक्स हो चुका है। अब हम दोबारा जो सिलाई लगाएंगे करेंगे यहाँ से शुरू और सिलाई शुरू करेंगे इस कपड़े को नाप कर। जैसा कि हमें यहाँ से 5 इंच का तैयार चाहिए तो हम यहाँ पर इसको 5 इंच पर ले आएंगे। उसके बाद अब हम यहाँ से सिलाई शुरू करेंगे और सारे पे किनार पे चारों साइड सिलाई लगा देंगे।
तो दोस्तों ये सिलाई हमने जो किनार की लगा ली है और इस सिलाई को लगाने के बाद हम यहाँ से इस कपड़े को करीब आधा इंच एक्स्ट्रा काटेंगे जो कि यहाँ पर फोल्ड हो जाएगा। तो सबसे इसके बाद दोस्तों हम इस कपड़े को यहाँ से चारों साइड से काट देते हैं। देखिए दोस्तों इस कपड़े को हमने काट दिया है और उसके बाद इस कपड़े को यहाँ से हम इस तरह से पकड़ने के बाद और इस बुकरम की तरफ ऊपर फोल्ड कर देंगे। और दोस्तों इसको सफाई से बनाने के लिए हमें यहाँ पर एक पैर की सिलाई लगानी है और चारों तरफ से वो जो पैर की सिलाई लगानी है वो हमें बिल्कुल बराबर लगानी है। तो देखिए दोस्तों आप देख सकते हैं यहाँ पर हमने चारों साइड सिलाई लगा ली है। दोस्तों यहाँ पर हम इस कपड़े को नहीं काटेंगे क्योंकि ये कपड़ा जो छोटा है हमारे बुकरम से बाहर नहीं निकल रहा। अगर ये कपड़ा इतना बड़ा होता जो हमारे बुकरम से बाहर निकलता और हमें सिलाई लगाने में कोई परेशानी आती तो हम इस एक्स्ट्रा कपड़े को काट देते, लेकिन यह कपड़ा है जो बुकरम के अंदर है, इससे हमें कोई परेशानी नहीं है। दोस्तों इस तरह से गला बनाने के बाद इस गले को यहाँ से बराबर कर लेंगे और यहाँ पर इस तरह से बराबर करने के बाद नाखून से प्रेस जैसा कर लेंगे और इसको ऐसा करने के बाद यहाँ पर एक कट लगा लेंगे। और दोस्तों यहाँ पर जो हमने नाखून से प्रेस जैसा किया है ये हमारे गले का सेंटर है, ये हमें याद रखना है। उसके बाद यहाँ पर एक निशान लगा लेंगे और इस बुकरम के ऊपर भी हम इस निशान को लगा लेंगे। उसके बाद दोस्तों देख सकते हैं ये हमारा जो फ्रंट का हिस्सा है इसमें हम गला बनाने वाले हैं। और हमें गला बनाने के लिए दोस्तों ये हमारा जो हिस्सा है ये उल्टा है और ये है सीधा हिस्सा। सीधा हिस्सा हमने ऊपर की तरफ रखा है और ये है हमारा गला। और इस गले को हम जमाएंगे इस तरह से, जैसा कि यहाँ दोस्तों यहाँ पर जो हमारा कट है इस कट को हम आपस में मिला लेंगे बिल्कुल बराबर। और यहाँ पर जो हमारा चौक का निशान है और ये जो नीचे कपड़े का चौक का निशान है, इसलिए मैंने दोनों में अलग अलग निशान लगाए हैं ताकि ये आसानी से नज़र आ जाए। दोस्तों इस निशान को, जो नीला निशान है हमारा, और इस पिंक कलर के निशान को आपस में हम मिला लेंगे इस तरह से। ये बिल्कुल इसको बिल्कुल बराबर कर लेंगे। और इसको बराबर करने के बाद हम यहाँ से सिलाई शुरू करेंगे और सिलाई को लाएंगे यहाँ तक, जो कि हमारी कच्ची सिलाई होगी और सिर्फ इस कपड़े को और इस कपड़े को आपस में रोकने के लिए होगी। दोस्तों सबसे पहले जो बात होती है आपको यही चीज़ याद रखनी होती है, आपको ये सेंटर और ये सेंटर आपस में मिला लेना है और इस कुटके से इस कुटके को आपस में मिला लेना है। उससे फ़ायदा ये होगा दोस्तों, उससे आपका गला है जो बिल्कुल सेंटर में आ जाएगा। कई बार क्या होता है दोस्तों, गला है जो इधर की तरफ ज़्यादा हो जाता है, इधर की तरफ कम हो जाता है। इसकी यही वजह होती है हम यहाँ से सेंटर को नहीं मिला पाते और इसकी वजह से गला हमारा अपसेट हो जाता है। देखिए दोस्तों मैं आपको नाप कर बता देता हूँ, यहाँ से जो हमारा गला है और ये जो यहाँ पर जो ये बुकरम की जो किनार है बिल्कुल ये 4 इंच की आ रही है। और इसी तरह से इधर से नापते हैं देखिए दोस्तों यहाँ से किनार से, यहाँ से दोस्तों किनार से मैंने फीता लगा लिया और इस कटिंग के पास देखिए, देखो फिक्स 4 इंच का ये आ रहा है। इसका मतलब ये दोस्तों ये जो हमारा गला है बिल्कुल एकदम परफेक्ट जम चुका है और इसको बनाने के बाद ये दोस्तों कहीं भी नहीं भागेगा और इसका छोटा बड़ा भी नज़र नहीं आएगा। दोस्तों एक फार्मूला तो हमारा यह हो गया। अब हम इस गले को आगे बनाते हैं और गले को आगे बनाते वक्त दोस्तों हम यहाँ से सिलाई शुरू करेंगे किनार की। और जो हमें जो सिलाई लगानी है बिल्कुल इस बुकरम की जड़ में लगानी है, ना कि फालतू कपड़े पर लगानी है और ना ही हमें बुकरम पर चढ़ानी है। दोस्तों अगर हमने सिलाई जो बुकरम पर चढ़ा दी तो हमारी फिनिशिंग ख़राब हो जाएगी और अगर हमने ज़्यादा सिलाई कपड़े के अंदर दे दी तो भी हमारी फिनिशिंग बिल्कुल ख़राब हो जाएगी। गले को सफाई से बनाने के लिए दोस्तों हमें जो सिलाई लगानी है बिल्कुल इस बुकरम की जड़ में लगानी है। तो देखिए दोस्तों यहाँ पर हमने इस गले की सिलाई को चारों तरफ से यानी पूरे गले के पास पास से हमने लगा लिया है। उसके बाद इस सिलाई को लगाने के बाद यहाँ से आधा आधा इंच का मार्जिन छोड़ते हुए इस तरह से इस निशान के साथ साथ हम चारों साइड से इसकी कटिंग कर देंगे। तो देखिए दोस्तों यहाँ पर हमने इसकी कटिंग कर ली है। और दोस्तों जो हमारा दूसरा फॉर्मूला है, दूसरा सीक्रेट है, वो जो इस तरह से है दोस्तों। इस तरह से गले को काटने के बाद यहाँ पर कैंची से हम हल्के हल्के से कट लगाएंगे। इस तरह से हम कट लगाएंगे। दोस्तों कट हमें इस तरह से लगाने हैं, जो ये हम जो सिलाई लगाई है ये सिलाई भी नहीं कटनी चाहिए और जो हमारे कट हैं बिल्कुल सिलाई के जड़ में पहुंच जाएं। देखिए दोस्तों यहाँ पर हमने कट लगा लिए हैं और कट लगाने का दोस्तों फ़ायदा ये है, जब भी कट लगाने के बाद हम इस गले को इस तरह से सीधा करेंगे, इस तरह से देखिए दोस्तों जब भी हम इस गले को सीधा करेंगे यहाँ से, तो यह है जो गला इसमें बिल्कुल सलवटें नहीं आएंगी, ये बिल्कुल साफ साफ इस तरह से बिल्कुल सीधा हो जाएगा। ये गला है जो इस तरह से बिल्कुल सीधा हो जाएगा। उसके बाद अगर आप चाहें तो इसमें यहाँ पर इस कपड़े को और इस बुकरम वाले हिस्से को रोकने के लिए यहाँ पर एक कच्ची सिलाई लगा सकते हैं और अगर आप चाहें तो यहाँ पर इसमें एक किनार की सिलाई लगा सकते हैं, जिससे इसकी फिनिशिंग और बढ़ जाएगी। तो हम इसमें लगाएंगे किनार की सिलाई। और दोस्तों किनार की सिलाई लगाने से पहले हम आपको एक बात और बताते हैं, उसी पोजीशन में पहुँच जाते हैं दोबारा से। दोस्तों जो हमने आपको दो बातें बताई हैं वो दो बातें आपको इस तरह से याद रखनी है। जब भी आप गले बनाएंगे आपको गले का सेंटर मिला लेना है और इस सूट का यानी इस कुर्ती का सेंटर मिला लेना है और सेंटर को मिलाने के बाद इसको इस गले को जमाना है। उसके बाद दोस्तों दूसरा फॉर्मूला हमारा ये है, जब भी आप इस तरह से यहाँ पर पहुँच जाएंगे, अंदर के कपड़े को काट देंगे तो आपको इस तरह से कट लगाने हैं सारे गले में जहाँ जहाँ से हमारी सिलाई है। दोस्तों ये कस्टमर की डिमांड पर हम इसमें गोल गला बना रहे हैं, बाकी आप जो चाहें कोई भी गले की शेप दे सकते हैं और चाहे आप कुछ भी गले की शेप दें, आपको इसी तरह से कट लगाने हैं। और कट लगाने से फ़ायदा यह है दोस्तों, गले को ये जो हमारा गला होता है ये अच्छी तरह से सीधा हो जाता है, इसमें सलवटें नहीं आती, ये बिल्कुल साफ और सुथरा गला बन जाता है। दोस्तों अब हम इसमें लगा देंगे किनार की सिलाई।
तो देखिए दोस्तों, इस गले को हमने यहाँ से बना लिया है मशीन से। क्या शानदार गला नजर आ रहा है दोस्तों। इसमें बिल्कुल भी कहीं भी सलवटें नहीं है और बड़ा फिनिशिंग से बनाया है। और देखिए दोस्तों, ये सारी जगह से बराबर आपको मिल जाएगा। 5.5 इंच यहाँ से देखिए दोस्तों, 5.5 इंच यहाँ से इसको नापेंगे, इसकी जो नापेंगे यहाँ से 5 इंच और इसको नापेंगे यहाँ से 5 इंच। दोस्तों ये जो हमारा गला है बिल्कुल सीधा है, ये कहीं भी टेढ़ा वेढ़ा नहीं जा रहा है, बिल्कुल सीधा गला है, सारी जगह से बराबर है और पहनने के बाद ये एक ही जगह डटा रहेगा दोस्तों। तो देखिए दोस्तों, इस तरह से हमने गला बनाया है। अगर आपने इस तरह से आपका सूट का कोई भी गला बनाया तो बड़ा फिनिशिंग और सफाई से गला बन जाएगा। दोस्तों इसमें जो हमने आपको दो टिप्स बताए हैं दोस्तों, अगर आपने इन टिप्स को काम में ले लिया तो आपका भी गला इसी तरह से साफ और बढ़िया बन जाएगा। दोस्तों उम्मीद करते हैं आपको हमारी वीडियो पसंद आएगी और अगर आप हमारी दी हुई जानकारी से खुश हैं तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और हमारी वीडियो को लाइक कर लीजिए, क्योंकि यहाँ पर सिलाई से रिलेटेड हर एक प्रकार की वीडियो आपको मिल जाती है। और अगर आप चाहते हैं सिलाई से जुड़ी हर एक प्रकार की वीडियो आपको टाइम पर मिलती रहे तो आप ऑल नोटिफिकेशन के बटन को भी दबा लीजिए।